ओवर कॉन्फिडेंस ना ले डूबे आपको, एक कर्नाटक की जीत से इतने अति प्रसन्न आत्ममुग्ध ना हो जाएं आप।
कुछ लोगों को।
रोहन गुप्ता जी, ये है सवाल।
सौरभ जी देखिए, हम लोग अपने प्रतिस्पर्धी से सीखते हैं। हमारी विरोधी है भाजपा, और सही बोला शहजाद भाई ने, अति आत्मविश्वास, अति उत्साह, ओवर कॉन्फिडेंस, इसकी, इसकी निशानी है अहंकार। ये भाजपा इसकी निशानी है। अगर भाजपा का यह हाल हो सकता है तो हम लोग पागल हैं कि हम लोग उनके उन, उनके रास्ते पे हम नहीं चलेंगे। देखिए, अभी आपने कहा प्रधानमंत्री जी, देखिए ये हार सबसे बड़ी हार प्रधानमंत्री जी की हार है, क्योंकि वहां जो उनकी केडर थी सौरभ जी, वो तो कब से हार मान चुकी थी। बीएमबी, भ्रष्टाचार, महंगाई और बेरोजगारी, ये जो बीएमबी मॉडल है इसने डिफीट बीजेपी की की है। अभी शहजाद भाई पूरी स्टोरी जो तोते की तरह पढ़ रहे थे, ये किया, अरे सब इतना सब किया तो आज भी साढ़े सात प्रतिशत की बेरोजगारी दर क्यों है देश के अंदर? आप ऑप्टिक्स नहीं चलेगा। कर्नाटक का मैसेज क्लियर है, ऑप्टिक्स से काम नहीं होगा, आपको डिलीवरी ऑन ग्राउंड करके दिखानी पड़ेगी। आप इकहत्तर हजार पत्र बांटेंगे उससे नहीं होगा। साढ़े सात प्रतिशत बेरोजगारी का जवाब देश को देना पड़ेगा। आप ये वादा करके आए थे प्रधानमंत्री जी, नौ साल के पहले दो करोड़ नौकरी देंगे, किसी ने उनको फोर्स नहीं किया था। नौ साल में अठारह करोड़ रोजगार बनाने की जगह रोजगार जा रहे हैं, तो जनता तो रिएक्शन देगी। आपने हर तरीके से अपने अति आत्मविश्वास, अपने अहंकार में ट्राई कर लिया मुख्य मुद्दों से ध्यान भटकाने का।
जी
जनता ने आपको करारा जवाब दिया है कर्नाटक में, इसलिए आपके लिए चेतावनी है कि ऑप्टिक्स बंद कीजिए और डिलीवरी ऑन ग्राउंड कीजिए। जब तक ग्राउंड डिलीवरी नहीं होगी, अब जनता आपके झांसे में आने वाली नहीं है।
मेरा सवाल रोहन गुप्ता जी यही है स्पेसिफिकली जो अभी आपने बात कही।
और इसका एक संकेत आपको कर्नाटका ने दिया है, अब भी सुधर जाइए।
मैं कीर्ति आजाद साहब के पास ये सवाल ले जा रहा हूं कि जो कर्नाटक में हुआ, क्या यह निष्कर्ष निकाल लिया जाए उससे कि यही पूरे देश का मूड है?
नहीं, आप परिस्थिति देखिए, पीछे आप हिमाचल का चुनाव देख लीजिए, कुछ ही महीने पहले हुए थे। आप पूरब की तरफ राज्यों में देखें, आप बिहार देखिए, उड़ीसा देखिए, बंगाल देखिए, झारखंड देखिए, छत्तीसगढ़ देखिए, दक्षिण के सारे राज्य देखिए, आप दिल्ली देखें, पंजाब देखें, राजस्थान को देखें, मध्य प्रदेश उन्होंने अपने हाथ से ले लिया है। तो आप अधिकतर देखेंगे तो चार राज्यों को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी या तो किसी न किसी के साथ गठबंधन, गठबंधन में, और पूर्वोत्तर के राज्यों में अधिकतर वो उन्हीं के साथ होते हैं जहां जिनकी केंद्र की सरकार होती है। यह आज से नहीं, यह शुरू से होता चला आ रहा है। तो जो परिस्थिति है, लोगों के मन में पहले 2014 में बड़े सारे लोगों को वादे किए गए थे, लोगों ने छोड़ा, भ्रष्टाचार की बातें आती रहीं, जबकि सारे कोर्टों ने सबको बरी कर दिया, चाहे वो टू जी हो, सी डब्ल्यू जी हो या कोयला घोटाला या कुछ भी हो, सारे लोग बरी हो गए। आज तक जिन लोगों के ऊपर आरोप लगे थे उनके ऊपर कुछ नहीं हो सका। लेकिन दो करोड़ नौकरियों की आशा, महंगाई पर नियंत्रण की आशा, काला धन लाकर पंद्रह लाख रुपए सबके बैंक में जाने की आशा वह दो हज़ार चौदह में थी। और उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में पुलवामा वाला केस हुआ, आज तक हमें नहीं पता लगा कि तीन सौ पचास किलो आरडीएक्स कैसे देश के अंदर आया। तो ये सारी चीजें थी। और कभी भी, जब कभी भी भारतीय जनता पार्टी इन सब चीजों में फंसती थी तो हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, यही होता था। चुनाव के अंदर रामजादे हरामजादे हुआ करता था, देश के गद्दारों को जूते मारो सालों को, यही चलती थी। अभी कर्नाटक के चुनाव के पहले साध्वी प्रज्ञा कह रही थी घर में चाकू रखो क्योंकि जरूरत पड़ जाएगी, कोई अगर ऐसा आदमी आए तो उसको मारना पड़ेगा। ये सारे सांप्रदायिक चीजें चलती रही। राम मंदिर के नाम पर इन्होंने लिया, अभी बजरंग बली बजरंग बली करते रहे।
जी।
जब इनके पास कोई बातें नहीं बच जाती, जब 40% कमीशन वाली सरकारा की बात वहां पर आ गई, जब इनसे कोई बात नहीं चल पाती तो इन चीजों पे चले जाते हैं कि लोगों ने मुझे गाली दे दी, ऐसा कर दिया। आजकल जब यह चुनाव के नतीजे कर्नाटक के आए तो जेपी नड्डा और मल्लिकार्जुन खड़गे लग गए, लेकिन जब गुजरात में चुनाव हुए थे तो एक तरफ मोदी जी थे, एक तरफ राहुल गांधी जी थे। तो यह सारी चीजें जब ये फंस जाते हैं, जब इनके पास जवाब नहीं होता, जब लोग इनसे इनके कमीशन के बारे में पूछते हैं, तब यह तब ये हिंदू मुसलमान और बजरंग बली इस पे चले जाते
कीर्ति आजाद साहब, हमने भी कई विश्लेषकों से बात की कर्नाटक के इलेक्शन के बाद, जो भी जो बातें अभी आपने कही, मैं आ रहा हूं इसी पर, जो बातें अभी आपने कही इसको दूसरे तरीके से भी एक, एक नजरिया और है इसको देखने का, जो कुछ लोग कहते हैं वो कहना है कि आप ऐसे भी देखें, ठीक है, क्या ये फीडबैक इनकी पार्टी के पास नहीं होगा कि हमारे लिए कर्नाटक का मुश्किल चुनाव है, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने अपनी हिंदुत्व की पिच नहीं छोड़ी। ये कहते हैं हमारा कोर एजेंडा है हिंदुत्व, हम उससे नहीं हटेंगे, उस पर रहे। ए दूसरी बात, प्रधानमंत्री ने ये देखते हुए भी कि टफ इलेक्शन है और हम पीछे हैं इसमें, ये इनके पास रहा होगा फीडबैक, उसके बावजूद उन्होंने ओनस लिया उस इलेक्शन को, उसकी जिम्मेदारी ओन की। जो आप कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि भाई इन्होंने मुझे गाली दी, इन्होंने मुझे उल्टा सीधा कहा, मरजा मोदी के नारे लगे, मोदी तेरी कब्र खुदेगी के नारे लगे, तो ये कम से कम प्रधानमंत्री ने इसको पर्सनल बनाने की कोशिश की, तो उन्होंने इसकी जिम्मेदारी ली, तो ये वो अपनी जिम्मेदारी से भागे नहीं। ये इसको देखने का दूसरा नजरिया है जो लोग बताते हैं।
नहीं, ठीक है, आप जो नजरिया बता रहे हैं बिल्कुल ठीक है। एक कहावत है, कार्ल मार्क्स ने कही थी, where nothing works religion works, because religion is the opium of the masses. जहां कुछ काम नहीं करता वहां धर्म काम करता है, क्योंकि धर्म जो है वो अफीम की तरह काम करता है।
ठीक है,
लोगों को इसी के ऊपर गुमराह करो। आपने कहा हिंदुत्व का एजेंडा है, तो फिर विकास की बातें क्यों करते हैं? विकास की बातें इनको नहीं करनी चाहिए, केवल हिंदुत्व का रखो, जो तालिबान उधर बाहर करता है वही चीज आप यहाँ अपने देश में करते चलो। तो यह चीजें जब कभी आप हिंदुत्व की बात करें, या तो हिंदुत्व को रखें या फिर आप विकास की बातें करें। जब विकास की बात आती है तो बिल्कुल ठीक है,
तो हिंदुत्व के साथ विकास क्यों नहीं चल सकता? हिंदुत्व और विकास ये आपको परस्पर विरोधी क्यों लगते हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं मुझे विरोधी लगते। मैं खुद एक सनातन धर्म को मानने वाला भारतीय हूं, मेरे से बड़ा कोई और वो नहीं हो सकता। मैं सीता माँ के जन्म स्थान का हूं और भगवान राम के ससुराल का हूं। भगवान राम से ज्यादा, मुझसे ज्यादा और कोई इनमें से जानता नहीं होगा। कोई राम ने कभी नहीं कहा था कि मेरी रामनवमी के अंदर तलवार निकालो और आग लगाओ, आगजनी करो, पत्थर मारो, इन सब चीजों को
ठीक है,
जवाब देना नहीं।
मैं आ जाऊंगा, मैं आ जाऊंगा।
कभी नहीं कहा था। तो मैं जब कभी भी हिंदुत्व की बात होती है तो हिंदुत्व एक धर्म है, एक आचार का विषय है, एक विचार का विषय है धर्म। लेकिन उसको जब आप राजनीति में लाकर लोगों को गुमराह कर आपस में लड़वाना चाहते हैं, वो उचित नहीं है। तो जब कभी आप विकास की बातें करें तो उसमें जब विकास की ये बातें करने लगे तो चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत कमीशन की सरकार आ गई, इसलिए इनको यहां कूदना पड़ा।
चलिए, अच्छा ठीक है, आप आप आपने कहा भ्रष्टाचार में डूबी सरकार को बचाने के लिए हिंदुत्व वहां पर लाया गया, प्रधानमंत्री ने अपने अप, की प्रधानमंत्री ने मुझ पर क्या क्या कहा गया, उसको चुनाव को पर्सनलाइज करने की कोशिश की, ये सब किया गया, और आपने कहा कि यही देश का मूड है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।